नमस्कार किसान साथियों, कैसे हैं आप? साथियों, आज अपन बात करेंगे गेहूं की उन्नत वैरायटी राज चालीस सैंतीस के बारे में। किसान मित्रों, राज चालीस सैंतीस राजस्थान की जलवायु के लिए तो काफ़ी सूटेबल वैरायटी है, क्योंकि साथियों राजस्थान में तापक्रम का उतार चढ़ाव बना रहता है। किसान साथियों, अगर हम राज चालीस सैंतीस के पौधों की हाइट की बात करें तो राज चालीस सैंतीस एक बोनी वैरायटी है। इसके पौधों की हाइट लगभग 80 से पचासी सेंटीमीटर के आसपास ही देखने में मिलती है। किसान मित्रों, राज चालीस सैंतीस की हाइट कम होने के कारण साथियों इसके पौधे हवा के द्वारा नीचे नहीं गिरते हैं। किसान मित्रों, इसके अलावा राज चालीस सैंतीस रोगों और कीटों के प्रति काफ़ी अवरोधी गुण प्रकट करती हैं। इसमें रोगों और कीटों का प्रकोप देखने में नहीं मिलता है। इसके अलावा साथियों, राज चालीस सैंतीस की सबसे बड़ी खास बात यह है कि ये वैरायटी तापक्रम को सहन करने की क्षमता रखती हैं। इसके साथ ही साथियों, इसके दाने बड़े होते हैं, आकर्षक सुनहरे कलर के होते हैं और गोल युक्त होते हैं। साथियों, इसके अलावा इसकी जो चपाती होती है वो काफ़ी अच्छी बनती है और स्वादिष्ट भी बनती हैं। साथियों, इसकी फुटान काफ़ी अच्छी देखने में मिलती है, जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी फुटान है। इस फील्ड में राज चालीस सैंतीस की बुआई की हुई है और साथियों इसमें बालियां भी देख सकते हो आप काफ़ी अच्छी लंबाई में हैं और बालियों में फ्लावरिंग अवस्था चल रही है। किसान मित्रों, राज चालीस सैंतीस की जो तना होता है काफ़ी मजबूत होता है, इस कारण फसल नीचे नहीं गिरती है। इसके अलावा साथियों, अगर हम राज चालीस सैंतीस की अगर वैज्ञानिक विधि अपना करके खेती करें तो इसकी हम 60 से पैंसठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर पैदावार आसानी से ले सकते हैं। अगर हम इसके दानों का वेट करें, एक हज़ार दानों का वेट करें तो लगभग 35 से 40 ग्राम के आसपास देखने में मिलता है। साथियों, राज चालीस सैंतीस की खासियत ये है कि ये तापक्रम को सहन कर सकती है। इस कारण साथियों राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश के जैसे राज्यों के लिए तो राज चालीस सैंतीस काफ़ी अच्छी सूटेबल वैरायटी है। साथियों, राज चालीस सैंतीस का आप सिलेक्शन कर सकते हैं, इसकी बुआई कर सकते हैं। किसान मित्रों, इसके अलावा अगर आपको खेती से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या है और कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे Krishi Kheti यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान।